हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए छोटी सी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी। तो ये जो स्टोरी है ये कुछ हॉर्सेस और एक डॉग की है। तो इस स्टोरी में जो है, जो हॉर्सेस हैं वो बहुत ही परेशान है एक डॉग से। इट मीन जो डॉग है वो उन हॉर्सेस को बहुत ही तंग करता है, उन्हें बहुत सताता है। तो आइए देखते हैं। तो स्टोरी को बहुत ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो इस स्टोरी के थ्रू आप बहुत से नए वर्ड्स सीखेंगे और किस तरीके से इंग्लिश से हम हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ते हैं तो ये भी आप इस स्टोरी के थ्रू सीखेंगे। तो शुरू करते हैं। देयर वॉज अ डॉग, एक बार एक डॉग था। That lived in a barn, that जो कि लिव्ड इन अ बार्न, एक बार्न में रहता था। तो यहाँ पर वर्ड क्या है, यहाँ पर है बार्न। तो बार्न किसे कहते हैं? बार्न उस जगह को कहते हैं जहाँ पर बहुत सारे एनिमल्स जैसे कि गाय, घोड़े और उनका खाना रखा जाता है, यानी कि ये जो जगह होती है ये खेत के अंदर होती है। तो एक बार एक डॉग था जो कि एक बार्न में रहता था। He would always sleep on the soft hay lying in the manger. He would always, वो जो है हमेशा स्लीप सोता था, कहाँ पर? द सॉफ्ट हे, सॉफ्ट यानी कि बहुत ही मुलायम, हे सूखी घास, लाइंग इन द manger जो कि लाइंग पड़ी रहती थी। मैंजर, मैंजर जो है जिसमें जो एनिमल्स होते हैं अपना खाना खाते हैं, तो एक तरीके से इसे कहते हैं नांद। तो वो जो है हमेशा एक नांद में जिसमें बहुत ही मुलायम सॉफ्ट भूसा पड़ा रहता था उसमें हमेशा सोता था। फ्रॉम विच, जिसमें से the horses ate their hay, जिसमें से जो हॉर्सेज होते थे वो अपना हे, अपना चारा खाते थे, अपनी उस सूखी घास को खाते थे। तो वो हमेशा उस मुलायम सूखी घास पर लेटा रहता था जिसमें से हॉर्सेज अपना खाना खाते थे। The dog's food used to be kept in the farm yard. Dog's food, dogs यानी कि जो डॉग था उसका खाना यूज टू बी रखा जाता था। यूज्ड टू बी यानी कि केप्ट, केप्ट मीन्स होता है रखना, तो उसका जो खाना था वो रखा जाता था इन द फार्म यार्ड, कहाँ पर? फार्म यार्ड में। आउटसाइड द बार्न, जो कि कहाँ पर था? बार्न से बाहर था। तो जो डॉग का खाना था वो हमेशा फार्म यार्ड यानी कि उस खेत से बाहर, बार्न के बाहर रखा जाता था। Even then the selfish dog would stay right there in the manger. Even then, even यानी कि देन तब भी, यहाँ पर इवन देन का मतलब है तब भी, द सेल्फिश डॉग जो स्वार्थी डॉग था, वो सेल्फिश डॉग था, वुड स्टे राइट देयर, बिल्कुल वहीं पर, स्टे ठहरता था यानी कि रहता था, राइट देयर बिल्कुल वहीं पर, इन द manger उस मैंजर में यानी कि उस नान में वह सेल्फिश डॉग हमेशा रहता था।
Whenever the horses came in to eat their hay, whenever यानी कि जब भी, जब कभी भी, द हॉर्सेस जो हॉर्सेस थे, केम आते थे, in to eat their hay अपना भूसा खाने के लिए, the dog would start barking at them. The dog जो डॉग था, वुड स्टार्ट कर देता था शुरू, यानी कि शुरू कर देता था भौंकना, एट देम उन पर। जब कभी हॉर्सेस अपना खाना खाने वहाँ पर आते थे तो डॉग उन पर भौंकना शुरू कर देता था। The poor horses could not eat their food. The poor horses, यहाँ पर पुअर का मीनिंग है बेचारे, यानी कि बेचारे हॉर्सेस अपना भोजन कुड नॉट नहीं खा पाते थे। ईट देयर फूड यानी कि बेचारे हॉर्सेस अपना खाना नहीं खा पाते थे। They asked the dog several times to leave the manger. They asked उन्होंने कहा, सेवरल टाइम, सेवरल का मीनिंग होता है कई बार यानी कि अनेकों बार। टू लीव छोड़ने के लिए, लीव मीन्स होता है छोड़ना, द manger उस नांद को, उस नांद को छोड़ने के लिए उन्होंने उस डॉग से कई बार कहा। But he always refuse, but लेकिन ही ऑलवेज वो हमेशा रिफ्यूज्ड, तो यहाँ पर रिफ्यूज्ड का मीनिंग है इनकार करना, तो वो हमेशा जो है इनकार कर देता था। They told him that the farmer had left bones for him in the farm yard. अब उन्होंने जो है क्या ट्रिक निकाली, उन्होंने सोचा कि हम इससे कुछ बहाना बना देंगे तो शायद जो है ये इस मैनेजर को छोड़ देगा और हम अपना खाना खा लेंगे। तो दे टोल्ड हिम, उन्होंने उससे कहा, दैट द फार्मर कि किसान ने हैड लेफ्ट, लेफ्ट यानी कि छोड़ी है, बोन्स, बोन्स कहते हैं हड्डियों को, तो बोन्स का मीनिंग है हड्डियां, फॉर हिम उसके लिए कि किसान ने जो है in the farm yard, farm yard में यानी कि उस खेत में उस डॉग के लिए हड्डियां छोड़ी हैं। But still he refuse to move out of the manger. But still, still यानी कि अब भी, उनके ऐसा कहने पर भी ही रिफ्यूज, उसने इनकार कर दिया to move out. To move out का मीनिंग है वहां से जाने को, यानी कि बाहर जाने को, ऑफ द मैंजर उस नांद से। लेकिन अब भी उसने उस मैंजर से बाहर जाने के लिए इनकार कर दिया। What a selfish dog the horses said. अब क्या हुआ, हॉर्सेस कहते हैं कि कितना सेल्फिश डॉग है। सेल्फिश यानी कि स्वार्थी, जो केवल अपने बारे में सोचता है, तो उसे कहते हैं सेल्फिश। कि कितना सेल्फिश डॉग है जो कि केवल अपने बारे में ही सोचता है। He knows that he can not eat hay. वो कहते हैं कि ही नोज कि वह जानता है, यानी कि डॉग जो है वो जानता है कि ही कैन नॉट ईट हे, कि वो जो है भूसा नहीं खा सकता है, यानी कि जो सूखी घास है उसे वो खा नहीं सकता है। But he will not let us eat our food too. लेकिन वो ये भी नहीं चाहता कि हम अपना खाना खाएं, लेकिन वह हमें भी हमारा खाना नहीं खाने देगा। He wants us to starve. He wants, वो चाहता है, अस हमें रखना कैसा, टू स्टार्व। स्टार्व का मीनिंग होता है भूखा, तो वो जो है हमें भी भूखा रखना चाहता है। So the moral of this story is selfishness is the fool's trait. Selfishness यानी कि स्वार्थीपन is the fool's trait. Trait means होता है गुण, ट्रेट का मीनिंग होता है गुण। कि स्वार्थीपन जो है वो एक मूर्ख का, जो मूर्ख होता है उसका एक गुण होता है। आई होप आपको ये स्टोरी बहुत पसंद आई होगी, आपने इससे नए नए वर्ड सीखे होंगे और स्टोरी को एंजॉय किया होगा। तो मिलते हैं ऐसी ही एक और नई मज़ेदार स्टोरी के साथ। For more such interesting stories please subscribe our channel and press the bell icon for the latest notifications. Thank you.